Hey guys, I welcome you all to GS and law. वैसे तो आप जब किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो आपको ये बताया जाता है कि पॉलिटिकल न्यूज़ जो है उनको आप इग्नोर करिए। पहले तो एक बेसिक चीज़ आप समझ लीजिए कि हमारा देश बीइंग अ डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स से ही चलता है, इसलिए आपको पॉलिटिक्स के विषय में ढंग से चीज़ें पता होनी चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली आप कोई भी सरकारी एग्जाम क्रैक करते हैं तो आप उसी पॉलिटिकल सिस्टम का एक पार्ट बन जाते हैं और आपकी डिसीजन मेकिंग में पॉलिटिकल फोर्सेस का इन्फ्लुएंस काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर हम ये कहते हैं कि पॉलिटिकल न्यूज़ को नहीं फॉलो करना चाहिए तो करंट अफेयर्स पढ़ते वक्त काफ़ी बार हम कंफ्यूज होते हैं कि इस न्यूज़ को हमें कवर करना चाहिए या फिर नहीं। मेरे ख्याल से दो तीन तरह की पॉलिटिकल न्यूज़ है जो आपको ज़रूर कवर करनी चाहिए। पहला तो जब भी पार्लियामेंट सेशन में हो तब कौन कौन से बिल्स पास हो रहे हैं, कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज उनको विरोध कर रही हैं और कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज उनका सपोर्ट कर रही हैं और इन सब चीज़ों के पीछे क्या क्या इश्यूज हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं तब तो आपको एक भी बिल नहीं छोड़ना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल 2019 के upsc प्री में एक क्वेश्चन आया था स्टैंडिंग ऑर्डर्स अमेंडमेंट एक्ट से related. Even being a law student, जब आपने standing orders act as a part of industrial laws पढ़ा होगा तो भी आपको ये अंदाजा नहीं होगा कि इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसलिए साल भर चाहे आप PIB को फॉलो करते हो या फिर ना हो, जब पार्लियामेंट सेशन में हो तब आप PIB को जरूर फॉलो करें। इसके अलावा जब भी कोई इलेक्शन होता है या फिर कोई पॉलिटिकल क्राइसिस आ जाती है किसी भी स्टेट में, तो बहुत सारे इश्यूज पे डिबेट होती हैं। इस वीडियो से आपको अंदाजा लग जाएगा कि आपको पॉलिटिकल न्यूज को किस तरीके से फॉलो करना चाहिए ताकि जो आपके पॉलिटी के करंट अफेयर्स हैं वो प्रिपेयर हो जाएं। और इस बार क्योंकि कोविड-19 वाली सिचुएशन चल रही है और bihar elections होने वाले हैं तो काफ़ी सारे इश्यूज सामने आए हैं। इन सारे इश्यूज को हम जानेंगे और ये वीडियो पहला पार्ट है बिहार इलेक्शन सीरीज का। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमसे in different social media platforms पे जुड़ सकते हैं और यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे Quora पे पूछ सकते हैं। अब देखिए, सबसे पहले तो पोस्टल बैलेट से रिलेटेड कंट्रोवर्सी हो गई थी, तो ये पूरा मुद्दा क्या है आइए समझने की कोशिश करते हैं। हुआ क्या कि इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस किया कि जो 65 वर्ष से ऊपर के लोग हैं और जो लोग क्वारंटीन में हैं उन लोगों को पोस्टल बैलेट की सुविधा दी जाएगी bihar elections में। हर बार की तरह इस बार भी ऑपोजिशन पार्टीज ने इस मूव को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया और इस अनाउंसमेंट का बहुत ज्यादा विरोध होने लगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये पोस्टल बैलेट्स होते क्या हैं। इलेक्शन रिजल्ट्स के दिन कभी आपने अगर न्यूज को फॉलो किया होगा तो जब इनिशियल फिगर्स आ रहे होते हैं तो न्यूज एंकर्स बोलते हैं कि अभी ये पोस्टल बैलेट्स के वोट गिने जा रहे हैं। पोस्टल बैलेट्स की सुविधा एक फिक्स्ड सेट ऑफ वोटर्स को मिलती है जिसमें वो वोटिंग सेंटर में जाने की बजाय रिमोटली अपने वोट को दे सकते हैं। एक बैलेट पेपर पे अपने वोट को रिकॉर्ड करके और उसको इलेक्शन ऑफिसर को सेंड करके ये प्रोसेस कंप्लीट किया जाता है। अब बात आती है कि किसको किसको ये सुविधा अभी तक मिल रही थी। सबसे पहले तो जो हमारी आर्मी है उसको ये सुविधा मिलती है। उसके बाद जो आर्म्ड पुलिस फोर्सेस हैं जैसे कि CRPF, BSF etcetera, इनको भी ये सुविधा दी जाती है। इसके अलावा गवर्नमेंट एम्प्लॉइज जो कि भारत से बाहर पोस्टेड हैं उनको और उनके हस्बैंड या फिर वाइफ को ये सुविधा मिलती है। साथ ही साथ जो प्रिवेंटिव डिटेंशन में कैदी होते हैं उनको भी ये सुविधा मिलती है। इसके अलावा कुछ स्पेशल वोटर्स होते हैं जैसे कि President of India, Vice President, Governor, Union Cabinet Ministers, Speaker of the House और ऐसे गवर्नमेंट ऑफिसर्स जो कि पोल ड्यूटी पे तैनात हैं उनको ये सुविधा दी जा सकती है यदि वो इसके लिए अप्लाई करें। हाल ही में लॉ मिनिस्ट्री ने इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर एक नई कैटेगरी बनाई वोटर्स की, एब्सेंटी वोटर्स के नाम से, जिन्हें पोस्टल वोटिंग की सुविधा मिलेगी। एब्सेंटी वोटर्स में वो लोग आएंगे जो कि एसेंशियल सर्विसेज के क्षेत्र में एम्प्लॉयड हैं और अपने सर्विस की कंडीशंस की वजह से वो अपना वोट नहीं दे पाते हैं। एसेंशियल सर्विसेज में वो सारी सुविधाएं आ जाती हैं जो कि बहुत ही ज्यादा आवश्यक हैं देश को चलाने के लिए, जैसे कि doctors, various transportation employees etcetera. फिलहाल के लिए गवर्नमेंट ने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के एम्प्लॉइज को, नॉर्दर्न रेलवे के एम्प्लॉइज को और मीडिया पर्सन्स को नोटिफाई कर दिया है एब्सेंटी वोटर्स की कैटेगरी में। अब पोस्टल बैलेट वोटिंग का पूरा प्रोसेस जानते हैं। रिटर्निंग ऑफिसर वो ऑफिसर होता है जो किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शंस कंडक्ट कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब ये रिटर्निंग ऑफिसर की जिम्मेदारी होती है कि जो लास्ट डेट है नॉमिनेशन पेपर्स के विड्रॉल की, उसके 24 घंटे के अंदर अंदर बैलेट पेपर्स को प्रिंट कर लेना होता है और उनको डिस्पैच कर देना होता है, या फिर हम कहें पोस्ट कर देना होता है। आर्म्ड फोर्सेस को रिकॉर्ड ऑफिसेस के थ्रू ये बैलेट पेपर्स पहुंचाए जाते हैं। जो आर्म्ड पुलिस फोर्सेस हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हैं, उनको बैलेट पेपर्स या तो पोस्ट के थ्रू पहुंचाए जाते हैं या तो इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से पहुंचाए जाते हैं। बाकी लोगों के लिए पोस्टल बैलेट्स या तो पर्सनली डिलीवर किए जाते हैं या फिर बाई पोस्ट पहुंचाए जाते हैं। जब एक वोटर को बैलेट पेपर मिल जाता है तो उसे अपने बैलेट पेपर में एक टिक मार्क या फिर क्रॉस मार्क लगाना होता है जो भी उसका प्रिफर्ड कैंडिडेट है उसके नाम पे। साथ ही साथ उसको एक अटेस्टेड डिक्लेरेशन भी साइन करना होता है अपने बैलेट पेपर को वैलिड बनाने के लिए, और इन दोनों चीजों को एक सील बंद लिफाफे में करके रिटर्निंग ऑफिसर को वापस भेजना होता है वोट्स की काउंटिंग शुरू होने से पहले। अब जब इलेक्शन कमीशन ने पोस्टल बैलेट्स के विषय में अनाउंसमेंट किया तो काफी पॉलिटिकल पार्टीज ने उसका विरोध किया। वैसे तो आर्टिकल में काफी सारी पॉलिटिकल पार्टीज का जिक्र है, बट यहाँ पर हमने उन्हीं सारे पॉइंट्स को लिया है जो कि वैलिड क्रिटिसिज्म है। सबसे पहले आते हैं Communist Party of India Marxist पे। इनका कहना था कि ये जो अनाउंसमेंट किया गया है ये बिना पॉलिटिकल पार्टीज को कंसल्ट किए इलेक्शन कमीशन ने कर दिया है। अब जाहिर सी बात है इस अनाउंसमेंट से पॉलिटिकल पार्टीज ही इफेक्ट होती हैं, इसलिए कहीं ना कहीं उनको कंसल्ट करना भी जरूरी था। अब पॉलिटिक्स में जब हम लेफ्ट फ्रंट की बात करते हैं तो मेनली दो पॉलिटिकल पार्टीज आती हैं, एक तो CPIM और दूसरा CPI। अब जो CPI के लोग हैं उनका ये कहना था कि इस सुविधा का गलत फायदा उठाया जा सकता है उन पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा जो कि सरकार में है और उनके पास सफिशिएंट रिसोर्सेज हैं इलेक्शन प्रोसेस को अफेक्ट करने के लिए। फिर कांग्रेस ने भी काफी वैलिड पॉइंट उठाया कि इस डिसीजन की वजह से वोटर की जो सीक्रेसी इन वोटिंग वाली राइट है वो अफेक्ट होगी, क्योंकि पहली बात तो जो भी लोग 65 वर्ष से ऊपर के हैं उनमें से काफी लोगों को एक हेल्पिंग हैंड की जरूरत होती है और जो लोग क्वारंटीन में हैं उनमें से ज्यादातर लोग अनएजुकेटेड हैं, जिसके कारण वो दूसरे लोगों के पास जा सकते हैं हेल्प मांगने के लिए और इस दौरान वो लोग डिस्क्लोज कर देंगे कि कौन कौन उनके प्रेफर्ड कैंडिडेट्स हैं। इसके अलावा वो लोग जो कि इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन में हैं, यानी कि किसी हॉस्पिटल में क्वारंटीन किए गए हैं या फिर किसी सेंटर में क्वारंटीन किए गए हैं, उनके वोटिंग प्रेफरेंसेस पे एडमिनिस्ट्रेटिव इन्फ्लुएंस पड़ सकता है। अब इन सब में से इलेक्शन कमीशन ने सिर्फ CPIM को रिस्पॉन्ड किया। अब करंट पॉलिटिकल सिनेरियो की बात अगर हम करें तो जो परिस्थिति कांग्रेस की है उसमें हम आने वाले समय में कांग्रेस का और ज्यादा डिसइंटीग्रेशन देख सकते हैं। और मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि ऐसे समय पे CPIM ही एक ऐसी पार्टी होगी जिसके पास सफिशिएंट कैडर होंगे बीजेपी की स्ट्रैटेजीज को टैकल करने के लिए। तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ने जो CPIM के जनरल सेक्रेटरी हैं सीताराम येचुरी, इनको एक लेटर लिख के बताया कि सीनियर सिटीजन्स ज्यादा रिस्क पे हैं कि उनको कोविड-19 इन्फेक्शन हो जाए और ये डिसीजन उनको अपना वोट कास्ट करने की सुविधा देगा। साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन ने यह भी बताया कि इस पूरे डिसीजन का ऑब्जेक्टिव है पब्लिक एक्सपोजर को मिनिमाइज करना। अब देखिए, जब इस अनाउंसमेंट का विरोध होने लगा तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अपने डिसीजन में काफी अमेंडमेंट्स कर दिए और 16 जुलाई को ये press release election commission of India ने जारी की। यहाँ पर सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन ने 17/5/2020 को होम मिनिस्ट्री के द्वारा जारी की गई गाइडलाइंस का हवाला दिया और ये बताया कि पैंडेमिक के दौरान वल्नरेबल पर्सन्स इनको बोलते हैं। इनमें सबसे पहले वो लोग आते हैं जिनकी आयु 65 वर्ष से ऊपर की है, फिर वो लोग हैं जिनके साथ कोमॉर्बिडिटीज हैं, यानी कि वो किसी अंडरलाइंग डिजीज से ग्रसित हैं, for example diabetes, heart disease etcetera, या फिर जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग नहीं है। इसके अलावा गर्भवती महिलाएं और 10 साल से कम उम्र के बच्चे भी इसी में आ जाते हैं। और होम मिनिस्ट्री ने ये गाइडलाइन जारी की थी कि इन सारे व्यक्तियों को घर पे ही रहना होगा अनलेस एंड अनटिल बहुत ज़रूरी काम ना हो या फिर कोई हेल्थ सिचुएशन ना आ जाए। इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इलेक्शन कमीशन ने रिकमेंड किया था कि जो पोस्टल बैलेट फैसिलिटीज हैं उनके दायरे को एक्सटेंड किया जाए और उसमें 65 वर्ष से ऊपर के लोगों को तथा जो लोग कोविड पॉजिटिव हैं या फिर क्वारंटीन में हैं उनको ये सुविधा दी जाए ताकि उनकी वोटिंग राइट्स मेंटेन रहें। और इलेक्शन कमीशन की इन्हीं सब रिकमेंडेशंस को ध्यान में रखते हुए ministry of law and justice ने पोस्टल बैलेट्स के रूल्स को अमेंड किया 19/6/2020 को। लेकिन इसके इम्प्लीमेंटेशन से पहले इलेक्शन कमीशन को section 60C of representation of peoples act के अंतर्गत नोटिफिकेशन जारी करना होता है। फिलहाल के लिए पैंडेमिक को ध्यान में रखते हुए इलेक्शन कमीशन ने ये डिसाइड किया है कि 1000 लोगों के लिए एक पोलिंग स्टेशन की व्यवस्था की जाएगी। साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन ने यह भी डिसाइड किया कि आने वाले जो बिहार के इलेक्शंस हैं उनमें 65 वर्ष से ऊपर की आयु वाले लोगों को पोस्टल बैलेट्स की सुविधा एक्सटेंड नहीं की जाएगी, लेकिन पोस्टल बैलेट्स की सुविधा एक्सटेंड की जाएगी 80 वर्ष से ऊपर के लोगों के लिए, जिन्हें हम सुपर सीनियर सिटीजन्स भी कहते हैं। साथ ही साथ पर्सन्स विद डिसेबिलिटी और ऐसे वोटर्स जो कि एसेंशियल सर्विसेज में शामिल हैं उनको पोस्टल बैलेट की सुविधा मिलेगी। इसके अलावा कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स या फिर ऐसे लोग जो कि कोविड पॉजिटिव हो सकते हैं और उन्हें क्वारंटीन में रखा गया है, उनको भी ये सुविधा मिलेगी। कुल मिला के पुराने नोटिफिकेशन में जो 65 वर्ष का क्राइटेरिया था उसको बढ़ा के 80 वर्ष कर दिया गया है। अब हम section 60 of representation of peoples act पे नजर डालते हैं। यहाँ पर स्पेशल प्रोसीजर प्रोवाइड करने की बात की गई है कुछ क्लास ऑफ पर्सन्स के लिए। अब यहाँ पर सेक्शन 20 का हवाला देते हुए जो भी क्लॉजेस दिए गए हैं इन सबको हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जब हमने बात की थी ऐसे लोगों की जिनको पोस्टल बैलेट की सुविधा दी जा सकती है। आपके पेपर के लिए ये इम्पोर्टेंट है कि सेक्शन 60 में प्रोसीजर दिया गया है सर्टेन क्लास ऑफ पर्सन्स के लिए जो कि पोस्टल बैलेट्स का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन वो पर्सन्स कौन कौन होंगे ये चीज सेक्शन 20 में दी गई है। इसके बाद उन्हीं सारी चीजों को फिर से दोहराया गया है। अब इसमें आप हर क्लॉज के साथ जो वीडियो में पहले लिस्ट दी गई थी उसको टैली कर सकते हैं। जब हम PIB का आर्टिकल पढ़ रहे थे तो उसमें सेक्शन 60C की बात की गई थी। अब इस सेक्शन के तहत इलेक्शन कमीशन के पास ये पावर है कि वो गवर्नमेंट से कंसल्ट करने के बाद किसी क्लास ऑफ पर्सन्स को नोटिफाई कर दे कि वो लोग पोस्टल बैलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी के तहत पोस्टल बैलेट की सुविधा किन लोगों को देनी है, इस चीज को इलेक्शन कमीशन ने एक्सटेंड कर दिया है और उसमें 80 इयर्स से ऊपर के व्यक्ति और जो क्वारंटीन में हैं उनको शामिल कर लिया गया है। अब यहाँ पर आपको क्लॉज डी भी ध्यान रखने की जरूरत है। इस क्लॉज के तहत जो लोग प्रिवेंटिव डिटेंशन में हैं वो अपने वोटिंग राइट को एक्सरसाइज कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पोस्टल बैलेट्स के थ्रू। अब लास्ट में एक और चीज जान लीजिए कि जो अभी का सेक्शन 60 है वो 2003 के अमेंडमेंट के बाद आया था। तो ये था पार्ट 1 इस पूरे टॉपिक का। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इन्हीं सब चीज़ों से हमें आप तक अच्छा कंटेंट पहुंचाने का मोटिवेशन मिलता है। इस वीडियो का PDF आपको हमारे Telegram channel पर मिल जाएगा। Thank you. जय हिंद।